नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में वीवो वी 20 प्रो वर्सस वीवो वी 20 2021 का फुल डेप्थ कंपारिसन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो वीवो वी 20 प्रो में 6.25 इंच जबकि वी 20 2021 में 6.35 इंच की लेंथ मिलती है विथ की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही 2.92 इंच की विथ मिलती है बात करें थिकनेस की तो Vivo V20 Pro में 0.29 इंच जबकि V20 2021 में 0.29 इंच की थिकनेस मिलती है जो की सेम जैसी ही है अब बात करते हैं वेट की तो Vivo V20 Pro में 170 ग्राम्स जबकि V20 2021 में 171 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की सेम जैसा ही है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में same ही AMOLED की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio दोनों फोन में same ही 20 Ratio 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में same ही 6.44 Inches मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 x 2400 मिलता है स्क्रीन टु बॉडी रेशियो वीवो वी 20 प्रो में 84.98 प्रतिशत जबकी वी 20, 2021 में 83.66 प्रतिशत मिलता है बात करें पीपी आइ डेंसिटी की तो दोनों फोन में सेम ही 409 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैं कैमरा की तो वीवो वी 20 प्रो में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड अंगल प्राइमरी कैमरा, अल्ट्रा वाइड अंगल कैमरा, मोनो कैमरा देखने को मिलता है और V20 2021 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, mono camera देखने को मिलता है बात करें वीडियो camera की तो Vivo V20 Pro में 9 different type के features मिल जाते हैं और V20 2021 की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Vivo V20 Pro में dual camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और V20 2021 में single camera देखने को मिलता है जिसमें 4 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो Vivo V20 Pro में Adreno 620 जबकी V20 2021 में Adreno 618 मिलता है चिप सेट की बात करें तो Vivo V20 Pro में Qualcomm Snapdragon 765G और V20 2021 में Qualcomm Snapdragon 730 मिलता है बात करें RAM की तो दोनों phone में सेम ही 8GB RAM मिलती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो Vivo V20 Pro में 128GB जबकी V20 2021 में 256GB storage मिलती है expandable memory की बात करें तो Vivo V20 Pro में नहीं है जबकी V20 2021 में up to 1TB है operating system की बात करें तो Vivo V20 Pro में Android V10 Q जबकी V20 2021 में Android V11 देखने को मिलती है battery की बात करें तो दोनों phone में 4000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों phone में सेम ही दो colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Vivo V20 Pro 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 29,990 रूपीस में मिल जाता है और बात करें V20 2021 की तो वो 8 GB RAM 256 GB storage के साथ 27,990 रूपीस में मिलता है दोस्तों अब बात करते है Porns and Bombs यानी की फायदे और नुकसान की तो दोनों phone में 6, 5 और 3 नुकसान देखने को मिलता है finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों phone सेम ही है main camera में दोनों phone सेम ही है front selfie camera में दोनों phone सेम ही है Performance में Vivo V20 Pro आगे है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy S25 5G है जो की 47,999 रुपे में मिलता है दूसरा Vivo V20 है जो की 22,990 रुपे में मिलता है तीसरा Realme X7 Pro है जो की 26,999 रुपे में मिलता है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Vivo V20 से है जो की 19,990 रुपे में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना